पावन है सबसे उच्चा है साचा है ये दरवार कल युग में भी होते हैं जहां रोज चमतकार ले अम्बे नाम चलरे चल वैश्मधाम चलरे ले अम्बे नाम चल रे, चल वैश्मों धाम चल रे सुन्दर से मा के धाम की मही मा का माल है, मंदिर ये देवि मा का सबसे विशाल है परवत त्रिकुट के शीश पे माता का सिंगासन, जैकार मा के बोल के चल दी यहाँ पवन अंबर के बागल देते हैं माता को सलामी, पहरा देहनू मानू वैरो करते निगरानी दर्शन की सब के भाग में घड़ियां नहीं आतीं, दर्शन उन्हें मिलता जिन्हें मा भेजती पातीं द्वारे पे मा के लगती लंबी कतार है, दर्शन कब होगा सब को इंतजार है जीवन है जिसका नाम वो है कच्चा सा धागा, जो मा के द्वार जा न सके वो है अभागा सूरज की पहली किरण होती है जो सिंदूरी, कहती है पता मा को है मजबूरियां तेरी क्या सोच रहा तू के ये पैसा है जरूरी, पैसे ने बना रखी है मा बेटे में दूरी इस पाप की गठरी को परे रखके तू आजा, आजा तू खुला है भवानी मा का दर्वाजा मील अठा रह ये जम्मू से दूर है, दर्शन जुमा का पहला जग में मशूर है कन्याओं के संग माता यहां कूब थी खेली, इस स्थान को कहते हैं भक्तों कौल कंदोली यहां से चार मील जब आगे जाओगे, दर्शन जुमा का दूजा है उसको पाओगे दुर्गा की एक भक्त जिसका नाम था देवा, करती थी सच्चे मन से सदा मईया की पूजा दर्शन उसे तेने को एक दिनाई थी माई, तब से ये जगा बन गई भक्तों देवा माई रस्ता बताओं सब को तेरा वैशन औरानी, हो जाए कोई भूल ख्यमा करना भवानी माता की जै जैकार होती कटरा धाम पे, होती यह सुबहा है जै माता के नाम से ये यम्बे नाम चल रे, चल वेश्को नाम चल रे गिनता नहीं जो राह में कितनी लगि ठोकर, जाता है मा के द्वार से वो जोल या भरकर तुम यातरा से पूर्व यहां परची कटाना, जैकारा मा का बोलके फिर यातरा करना पर चीजो कटाई है इसे ध्यान से रखना, उपर भी जाच होगी से को नहीं देना बचे है छोटे वृद्ध या ना जा सके चल कर, उनके लिए मिलते है यहां भाड़ पे खचर खचर पे भी ना बैठ सके जिसकी यवस्था, उनके लिए यहां है पालकी की यवस्था ले अम्बे नाम चल रे, चल वैश्को दाम चल रे ले अम्बे नाम चल रे, चल वैश्को दाम चल रे कटरा से थोड़ी दूर है मश्भूर ये मंदिल कहते हैं सारे इसको यहां भूमी का मंदिल माता के परम भक्त जिनका नाम था श्वीधर करते थे मा का ध्यान सुबह शाम जो अक्सर रहता था उनके मुख में सदा मया का वर्णन कन्या का रूप धार दिये माता ने दर्शन कहने लगी कर भक्त भंडारे का योजन आस पास जाके देया सबको निमंत्रन देने निमंत्रन भोज कावे सबको चल पड़े रस्ते में भैरो संग कुछ साधूने मिले बोले शिधर है बाबा कल मेरे घराना भंडारा माका कर रहा हूं भूल ना जाना ये अंबे नाम चल रे चल बैश्मो धाम चल रे अगले दिन प्राता काल से श्री धर जी के घर पर आकर इखटा होने लगी फीड भवन पर भैरो नाथ आए गोरखनाथ जी आए दोनों के संग उनके कई शिष भी आए भोजन मिलेगा आज सभी जन थे प्रसंचित गिन्तू बिना कन्या के हुए श्री धर चिन्तित इतने में लिये हाथ कमंडल मा पधारी वो दिव्य कन्या लग रही थी सब को ही प्यारी देने लगी कमंडल से सब को वो भोजन ये देख के श्री धर का प्रसन हो गया थमन ले अम्बे नाम चल रे चल वेश मो दाम चल रे आई वो देने भोजन जब खैरों के पास वो कहने लगा चाहिए मदिरावा मुझे मास बोली वो कन्या योगी जी प्रामण के द्वार से जो कुछ भी आप को मिला स्वीकारों प्यार से कन्या को पकड़ने लगा वो विनती नामाना कन्या भी तुरंत हो गई तब अंतर ध्याना देखा उसे भैरवने अपने विद्यायोग से वो पवन रूप धार चली तिकट और है इस दिव्य कन्या को चला तब भैरो पकड़ने वो मूढ मती उसका पीछा लगा करने ये अम्बे नाम चल रे चल वैश्टो नाम चल रे ये भूमि का मंदिर वही तो स्थान है भोजन खिलाया सब को कन्या रूपी मातने यहां से तेड़ मील जब आके जाओगे तो रास्ते में दर्शनी दर्वाजा पाओगे मा के भवन का मिलता यहां पहला नजारा सब भक्त लगाते हैं यहां आके जैकारा माता का भैरोनात में जब पीछा किया था उस वक्त मा के साथ साथ वीर लांगुर था जिस जगहा के प्यास ने लांगुर को सताया माता ने पत्थरों में यहां तीर चलाया ले अम्बे नाम चल रे चल वेश्को नाम चल रे लगते ही बान निकली जो जल की धारा वो धारा यही है जिसे कहते बान गंगा माता ने इसमें केश धोके उनको सवारा इसका रण इसका नाम दूजा है बाल गंगा आगे जो चलोगे रोम रोम खिलेगा बान गंगा से जो पार करे पुल वो मिलेगा पुल के करीब ही है एक माता का मंदिर करते हैं कई वक्त यहां स्नान भी रुक कर होता है यहां से ही शुरू सीड़ी का रस्ता इसकी बगल से जा रहा इक कच्चा भी रस्ता मां अम्बे नाम लेके पोड़ी पोड़ी चड़ो जी शर्माओ ना सब मिलके जैमाता की कहो जी माता की धुन में खोके जो चलता चला गया सबस्क्वेह जाओा नाम